Channel travel My Kashmir में आपका स्वागत है। आइए 1 नवंबर के टूरिस्ट अपडेट शुरू करें। आज फिफ्थ यूटी डे के मौके पर Srinagar के फेमस Lal Chowk पर एक म्यूजिकल प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया। आम लोग और टूरिस्ट दोनों ने मिलकर प्रोग्राम को एंजॉय किया। Gulmarg Gondola टिकट ज़्यादातर डेट्स पर अवेलेबल हैं, लेकिन Diwali की भीड़ के कारण स्लॉट जल्दी से बुक हो रहे हैं। 15 November Phase 2 के लिए टिकट पहले ही पूरी तरह से बुक हो गए हैं। अगर आप भी इन दिनों में आ रहे हैं तो टिकट पहले से बुक करके रखना ना भूलें। जम्मू Srinagar हाईवे मागेरकोट और नाचलना जैसे कुछ जगह पर भीड़-भाड़ और सिंगल लेन के साथ सामान्य रूप से खुला है। Srinagar-Sonmarg लेह हाईवे भी दोनों तरफ के ट्रैफिक के लिए खुला है, लेकिन कट ऑफ टाइमिंग का ध्यान रखें। Gurez valley, Lolab valley, Sinthan top खुला है, लेकिन इसके जल्द ही बंद होने की उम्मीद है। Bangus valley, Keran Teetwal बंद हो चुका है। अभी होटल कम क्षमता पर चल रहे हैं, जो आपकी कश्मीर ट्रिप प्लान बनाने के लिए एक अच्छी बात है। नवंबर में Diwali के समय भीड़ काफ़ी अच्छी है। बेहतर होगा कि आखिरी पल में होने वाले आश्चर्यों से बचने के लिए अपनी कैब, होटल, Gondola जैसी चीज़ों को बुक करके रखें। बुकिंग का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दिसंबर में New year के टाइम बहुत भीड़ होने वाली है। हो सके तो 20 दिसंबर से पहले अपनी ट्रिप प्लान करें या 3 जनवरी के बाद प्लान बनाएं। हीटिंग की कम फैसिलिटीज़ के कारण कई होटल सर्दियों के महीने में नवंबर से मार्च तक बंद हो जाते हैं। यदि आप इस समय के बीच अपनी कश्मीर ट्रिप प्लान कर रहे हैं और अपने होटल की ऑनलाइन बुकिंग कर रहे हैं तो बुकिंग से पहले होटल को कॉल ज़रूर करें, क्योंकि कभी-कभी ये होटल एक्चुअल में बंद हो गए होते हैं लेकिन ऑनलाइन अवेलेबल दिखते हैं। अगर आप कश्मीर कुछ ही दिनों में आ रहे हैं तो ऑटम वॉक पे सनसेट के टाइम जाना ना भूलें। अब लास्ट में मौसम अपडेट और टूरिस्ट के लिए अच्छी खबर। मौसम मुख्य रूप से बादल छाए रहेंगे। हालांकि मौसम के पूर्वानुमान के अनुसार अगले 2 दिनों में सोनमार्ग और गुलमर्ग में हल्की बर्फबारी और बारिश होने की संभावना है। अपने आप को ठंडी सर्दियों के लिए तैयार कर ले। आज के लिए बस इतना ही tourism न्यूज़। अब कल मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट्स के साथ।